भारत ने सीरीज के दूसरे टी ट्वेंटी मैच में न्यूजीलैंड को पैंसठ रन से हरा दिया है। इसके साथ ही टीम इंडिया ने तीन मैचों की सीरीज में एक शून्य की अजेय बढ़त बना ली है। पहला मैच बारिश की भेंट चढ़ गया था, लेकिन दूसरा मैच जीतकर भारत ने एक शून्य की बढ़त बना ली है। अब आखिरी मैच जीतकर भारत दो शून्य से सीरीज जीत सकता है। वहीं कीवी टीम के पास आखिरी मैच जीतकर सीरीज एक एक से बराबर करने का मौका है। इस मुकाबले में भारत ने टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करते हुए छह विकेट खोकर एक सौ इक्यानवे रन बनाए। भारत के लिए सूर्यकुमार यादव ने नाबाद 111 रन बनाए। ईशान किशन ने 36 रन बनाए और हार्दिक-श्रेयस ने 13-13 रन की पारी खेली। न्यूजीलैंड के लिए टिम साउदी ने तीन और लोकी फर्ग्यूसन ने दो विकेट लिए। एक सौ बानवे रन के लक्ष्य का पीछा करते हुए न्यूजीलैंड की शुरुआत बेहद खराब रही। पहला विकेट पारी की दूसरी गेंद पर ही गिर गया। फिन एलेन खाता खोले बिना आउट हो गए। इसके बाद कॉनवे और विलियमसन ने छप्पन रन की साझेदारी कर पारी को संभाला, लेकिन सुंदर ने कॉनवे को आउट कर कीवी टीम को दबाव में ला दिया। अगले ही ओवर में चहल ने ग्लेन फिलिप्स को आउट कर दिया और मैच में भारत की पकड़ मजबूत हो गई। इसके बाद कीवी टीम नियमित अंतराल पर विकेट गंवाती रही और अंत में 18.5 ओवर में 126 रन पर सिमट गई। कप्तान विलियमसन ने सबसे ज्यादा इकसठ रन बनाए और कॉनवे ने 25 रन की पारी खेली। इन दोनों के अलावा ग्लेन फिलिप्स 12 रन और डेरिल मिशेल 10 रन की दहाई का आंकड़ा छू पाए। भारत के लिए सबसे ज्यादा चार विकेट दीपक हुड्डा ने लिए। मोहम्मद सिराज और युजवेंद्र चहल को दो दो विकेट लिए। भुवनेश्वर कुमार और सुंदर को एक एक विकेट मिला। अर्शदीप एकमात्र भारतीय गेंदबाज रहे जिसे विकेट नहीं मिला। इस मैच में सूर्यकुमार यादव ने शतक लगाया। टी बीस क्रिकेट में भारत के लिए यह उनका दूसरा शतक था। पहला शतक भी उन्होंने इसी साल इंग्लैंड के खिलाफ लगाया था। वह रोहित शर्मा के बाद दूसरे भारतीय हैं जिन्होंने एक साल के अंदर दो शतक लगाए हैं। वहीं इस मैच में हैट्रिक लेने वाले टिम साउदी दुनिया के दूसरे गेंदबाज बने जिन्होंने टी ट्वेंटी में दो हैट्रिक ली है। उन्होंने इससे पहले पाकिस्तान के खिलाफ हैट्रिक ली थी। लसित मलिंगा पहले गेंदबाज हैं जिन्होंने टी ट्वेंटी में दो हैट्रिक ली है।